ओम शांति। तीन दस একুশ प्रातः मुरली अव्यक्त बापदादा रिवाइज इकतीस तीन अष्टासी मधुबन। परमात्मा शिव बाबा ने कहा, बचा और कर्मना दोनों शक्तियों को जमा करने की ईश्वरीय स्कीम। आज रूहानी शमा अपने रूहानी परवानों को देख रहे हैं। चारों ओर के परवानों समा के ऊपर फिदा अर्थात कुर्बान हो गए हैं। कुर्बान या फिदा होने वाले अनेक परवानों हैं, लेकिन कुर्बान होने के बाद समा के स्नेह में समा समान बनने में, कुर्बानी करने में नंबरवार है। वास्तव में कुर्बान होते ही हैं दिल के स्नेह के कारण। दिल का स्नेह और स्नेह, इसमें भी अंतर है। स्नेह सभी का है, स्नेह के कारण कुर्बान हुए हैं। दिल के स्नेही बाप के दिल की बातों को या दिल की आशाओं को जानते भी हैं और पूर्ण करते हैं। दिल के स्नेही दिल की आशाएं पूर्ण करने वाले हैं। दिल के स्नेही अर्थात जो बाप के दिल ने कहा वो बच्चों के दिल में समाया, और जो दिल में समाया वो कर्म में स्वतः ही होगा। स्नेही आत्माओं के कुछ दिल में समाता है, कुछ दिमाग में समाता है। जो दिल में समाता है वो कर्मों में लाते हैं, जो दिमाग में समाता है उसमें सोच चलता है कि कर सकेंगे या नहीं, करना तो है, समय पर हो ही जाएगा। ऐसे सोच चलने के कारण सोच तक ही रह जाता है, कर्म तक नहीं होता। वरदान, कल्याण की भावना द्वारा हर आत्मा के संस्कारों को परिवर्तन करने वाले निश्चय बुद्धि भव। जैसे बाप में सौ प्रतिशत निश्चय बुद्धि हो, कोई कितना भी डगमग करने की कोशिश करे लेकिन हो नहीं सकते। ऐसे देवी परिवार या संसारी आत्माओं द्वारा भल कोई कैसा भी पेपर ले, क्रोधी बन समान सामना करे या कोई इंसल्ट कर दे, गाली दे, उसमें भी डगमग हो नहीं सकते। इसमें सिर्फ हर आत्मा प्रति कल्याण की भावना हो, यह भावना उनके संस्कारों को परिवर्तन कर देगी। इसमें सिर्फ अधैर्य नहीं होना है, समय प्रमाण फल अवश्य निकलेगा। यह ड्रामा की नोंद है। स्लोगन, पवित्रता की शक्ति से अपने संकल्प को शुद्ध ज्ञान स्वरूप बनाकर कमजोरियों को समाप्त करो। ओम शांति।